हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। अगर आप भी Phonepe Se Qr Code Scan करके पेमेंट कर रहे हो और आपको देखने को मिल रहा है Unable To Scan Qr Code और यहाँ पर नीचे लिखा है There Is a temporary technical issue, please try again. ये दिक्कत कैसे ठीक करें आइए जानते हैं। देखिए, किसी ने मुझे Qr Code भेजा और मैं यहाँ पे उसे स्कैन कर रहा हूँ, सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मना कर दे रहा है, ये प्रॉब्लम आ रही है। तो उसको ठीक करने के लिए क्या क्या आप स्टेप कर सकते हो बताता हूँ। देखिए, इसके लिए आप अपना नेट चेक करिए, नेट चेक कर सकते हैं आप कि नेट चल रहा है कि नहीं। दूसरी चीज़ है, आप अपना फ़ोन पे अपडेट करिए। प्ले स्टोर में जाइए, फ़ोन पे लिखिए, यहाँ पे आप सर्च करें Phonepe, P H O N E PhonePe, और चेक करिए। देखिए अपडेट आया है इसमें, अपडेट करते हैं और इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। अगर दिक्कत ठीक ना हो तो आप जो Qr Code Scan कर रहे हो, जो भी स्कैन कर रहे हो, उसको दोबारा स्कैन करिए, दोबारा स्कैन करिए, या आप जहाँ से Qr Code मंगाए हो या आया है उससे बोलिए कि दोबारा Qr Code भेजिए। अब मेरे साथ क्या दिक्कत है मैं वो बताता हूँ। जो ये Qr Code है वो अब वैलिड नहीं है क्योंकि इसका अकाउंट बंद हो चुका है। और एक और चीज़ हो सकती है, आगे बताता हूँ मैं। जो Qr Code मैं स्कैन कर रहा हूँ ये बहुत करीबन तीन या चार साल पुराना है और इसका अकाउंट मैंने बंद करवा दिया था, तो उसकी वजह से अब ये मना कर रहा है कि ये अकाउंट यानी ये जो Qr Code है स्कैन नहीं हो सकता। तो ये तो बहुत कम होता है, इसलिए पर मैंने आपको बता दिया पर। और जैसे कि इसमें लिखा था कि टेम्परेरी इशू, तो यहाँ पे हम फिर से करते हैं उस चीज़ को, Qr Code को स्कैन करते हैं, यहाँ पे इमेज में जाते हैं और अभी वही प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि मेरे साथ वही इशू है, इसका जो Qr Code है वैलिड नहीं है। बाकी ये टेम्परेरी इशू हो सकता है, आप एक डेढ़ घंटे बाद चेक करें, आपकी दिक्कत शायद सॉल्व हो जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।